नमस्ते आज की हमारी वीडियो हिंदी में है और जे है कबज के लिए घरेलू राम बान उसका आपने वीडियो को पूरा सुनना है और एक ऐसी चीज है जो आप पाणी में मिलाकर पीएंगे तो आपको कबज से स्टकारा मिल जाएगा तो आईए शुरू करते हैं हमारा पूरा दिन अच्छा जाए इसके लिए सुवे का समय जानी दिन की शुरूआत सही होनी चाहिए जैवे समया है जब आपका शरीर और मन दोनों नई उर्जा और ताजगी से भरपूर होते हैं लेकिन क्या होगा असर आप अक्सर पेट साफ ना हो कबज एक बड़ी पाचन समस्या है हाला के कबज से शुटकारा पाने के लिए घ्रेलू उपाई भी हैं लेकिन बहुत से लोगों को जानकारी नहीं होती है सुबह की शुरुवात में पाणी पीना एक बहुत ही हेल्दी आदत है जिससे ना केवल आपका हाईडरेशन लेवल बना रहता है भलके जै आपके पाचन तंतर को भी सक्रिय करता है कुछ खास तत्वों को पाणी में मिलाकर पीने से आपका पेट तरंत साफ हो सकता है कब्ज से ही सब बिमारी आती है आईए जानते हैं कब्ज का इलाज घर पर कैसे चुट्कियों में किया जा सकता है क्या मिलाकर पीना चाहिए कब्ज को दूर करने के लिए प्रभावी क्रेलू इलाज जानी उप्चार सबसे पहले नंबर पर है निम्बू का रस सुबह के समय गर्म पानी में मतलब गुंगने पानी में आधे निम्बू का रस चुटकी नमक मिला कर पीने से ना केवल आपका पेड़ साख होता है बलके यह आपके श्रीर को डी टॉक्सिफाई भी करता है निम्बू में बिटामन सी और अन्य एंटी आक्सिडेंट्स होते हैं जो आपकी पाचन किर्या को बेहतर बनाते हैं सेकंड नमबर पर है शहद जानी हनी इसको भी गर्म पानी में जानी गर्म पानी निक गुंग्रे पानी में एक चमच शहद मिला कर पीना आपके पेड़ के लिए बहुत फाइदे मन्द होता है गर्म पानी का मतलब है जितना आप पी सकते हों शहद एक पुरकेर्थिक एंटी बैक्टीरियल है जो पाचन सबंदी समस्याओं को दूर करता है और अम्यून्टी को भी बढ़ाता है थार्ड नमबर पर है अद्रक जानी जिंजर गर्म पानी में थोड़ी सी अद्रक का टुकडा मिला कर पीने से पाचन किर्या सुधरती ह और पेट साफ होता है अद्रक में एंटी इनफ़ल्मेट्रियून होते हैं जो पेट की सूजन को और दर्द को कम करते हैं नमबर चार सेव का सिर्का सेव का सिर्का भी पेट की स्फाई में बहुत मदद करता है एक चमज सेव के सिर्के से एक गलास सिर्के को एक गलास गर्म पाणी में मिलाकर पीने से पाचंत अंतर में सुधार होता है और जय बिजी खास पर उन लोगों के लिए है जिने ऐसे लिटी की समस्या होती है और जय फैट्टी लीवर बाले भी ले सकते हैं नंबर पांथ पर है हल्दी गरम पाणी में हल्दी मिला कर पीने से भी पेट साफ होता है हल्दी में एंटी इंफिलमेंटरी और एंटी सेप्टिक गुण होते हैं जो पेट की सभाई में मदद करते हैं इन उपाउं को उपनाने से पहले आप जय जान ले के इन में से किसी भी चीज़ से एलर्जी ना हो अगर आपको किसी चीज़ से अलर्जी है तो आप जे ना ले सुबह के समय इन चीज़ों का सेवन करने से आपका पेटे साफ रहेगा और आप पूरे दिन तरो ताजा महसूस करोगे ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन को आल पर जरूर कर लेना वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलिए वीडियो देखने के लिए धन्याबाद